आप Mahabharata का जिक्र कर रहे हैं, पर जो इसमें भी डिवीजन आ जाता है ना, तो स्कॉलर्स जो कहते हैं कि it is a it is a myth, कोई प्रूफ नहीं है।
कि कैसे
अब आप बात करते हैं कि Mahabharata में चैरियट्स थे, so how do you define it? एक तरफ साइंटिफिक थियरीज होती हैं और उस तरफ ही आर्कियोलॉजिकल फाइंडिंग्स हैं। जो साइंटिस्ट है वो तो आर्कियोलॉजिकल फाइंडिंग से जाएंगे, दूसरी तरफ कल्चर, ट्रेडिशन, स्कॉलर्स वो भी हैं। एक साइंटिफिक स्कॉलर्स हैं, एक तरफ आप पॉलिटिकल स्कॉलर्स भी आ जाते हैं, एक तरफ आप ट्रेडिशनल स्कॉलर्स भी आ जाते हैं। इन दोनों के बीच जो कॉन्फ्लिक्ट आ जाता है इन ग्रुप्स में, तो आप Mahabharata को कहाँ डालते हैं इस सब में? मिथ है, लेजेंड है, साइंटिफिक प्रूफ है, क्या है?
पूरा देखिए। देखिए, दो चीज़ें। Mahabharata एक ऐसा ग्रंथ है जिसमें सब कुछ है, टोटलिटी में हमें उसको देखना होगा। वो एक हिस्टोरिकल लिटरेचर नहीं है। हम हमको उसमें से हिस्ट्री निकालनी है, उसमें से फिलॉसफी निकालनी है, उसमें से ज्योग्राफी निकालनी है, क्योंकि वो जो इंडियन स्कॉलर्स के लिखने का जो तरीका था वो बहुत इंटरेस्टिंग था। जो वेस्टर्न स्कॉलर्स के लिखने का तरीका है वो बिल्कुल अलग है, वो हिस्ट्री लिख, लिखने का तरीका था। हमारे यहाँ हिस्ट्री को और फिलॉसफी को ऐसे इमलगमेट करके लिखने का तरीका था जिससे आम आदमी के मन में वो चला जाए। और यही कारण है कि आज भी Mahabharata और रामायण जैसे ग्रंथ, वेद जैसे ग्रंथ, उसकी कंटिन्यूटी है आज तक। और इसकी ये जो फ्लेक्सिबिलिटी है इसको इंडियन कॉन्टेक्स्ट में समझने की ज़रूरत है।
हम्म।
और कैसे हम इसको साइंटिफिक उसके साथ कैसे देखें, ये इम्पोर्टेंट है। सबसे पहले प्रोफेसर बीबी लाल आ, आ, ने इस पे काम करना शुरू किया और उस समय Mahabharata के जो उन्होंने डेट दिए आ, वो लगभग 1000 से 900 बीसी के आसपास का उन्होंने डेट दिया। उसका कारण ये था कि जिस जिस साइट, जो साइट इम्पॉर्टेंट साइट Mahabharata में, में जिसका जिक्र है, उन साइटों को उन्होंने एक्सप्लोर किया, कुछ साइट को एक्सकवेट किया, जैसे हस्तिनापुर जैसे साइट को एक्सकवेट किया, और वहाँ जो उनको अर्लीस्ट पॉटरी मिला उसके आधार पे उन्होंने उसका डेट प्रपोज किया कि हज़ार से। और लेकिन एक सब कॉन्शस मन में एक ये बात थी कि वो जब भी होगा 1400-1500 बीसी के बाद होगा, क्योंकि वेद का डेट 1400-1500 बीसी से ऊपर आप नहीं सोच रहे थे, तो वो निश्चित रूप से उसके बाद आ रहा था।
हम्म।
एक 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 सब कॉन्शसनेस में वो थ्योरी कहीं ना कहीं प्रिवेल कर रही थी। लेकिन जब Sinauli जैसे साइट एक्सकवेट होते हैं तो निश्चित रूप से एक एकाएक थॉट प्रोसेस चेंज होता है कि हमारे पास तो सब कुछ था, हमारे पास हॉर्स भी है, क्योंकि जो चैरियट है वो ये हाँ, ये लगभग आप 2000 बीसी, 1800 से 2000 बीसी के बीच में ये चैरियट आ जाता है।
कितने हजार साल पहले? तीन हजार, चार हजार,
और जब जब हाँ, 4000 ईयर्स एगो अराउंड।
four four thousand years ago, four thousand. हाँ, और आप Mahabharata को कहाँ रखते हैं?
और अगर हम उससे रिलेट करते हुए हम दो चीज़ Mahabharata को डेट करने या Mahabharata के के कल्चर को समझने की, हम Mahabharata को पिन पॉइंट डेट नहीं कर सकते क्योंकि कोई इंस्क्रिप्शंस जब तक नहीं है या एक्सकवेशन में हम पिन पॉइंट डेट नहीं कर सकते।
हाँ।
लेकिन Mahabharata में जो society है, जो कल्चर है, जो हीरोइक कल्चर दिखाई देता है और अलग अलग रीज़न से जो लोग Mahabharata में पार्टिसिपेट करके आ रहे हैं, उनका जो मैट्रिमोनियल अलायंसेस है, उन सब चीज़ों को अगर आप एसेस करें, फिर आर्कियोलॉजिकल कॉन्टेक्स्ट में अगर आप उसको देखें कि जो ज्योग्राफी Mahabharata में है, उस ज्योग्राफी में जो साइट्स मिल रहे हैं, उस साइट के कल्चरल एफिनिटी का नेचर क्या है, क्या वो नेचर Mahabharata में जो वर्णित है उसके नेचर के साथ, कल्चरल नेचर के साथ क्या टैली कर रहा है। अगर हम ये देखने की कोशिश करते हैं तो ओसीपी कॉपर होर्ड कल्चर जो हमें Sinauli में मिला है और पूरे गंगा यमुना दोआब में ये प्रिवेलेंट है।
हम्म।
जगह जगह आपको कई बार आप देखेंगे कि वेपन्स मिल रहे हैं, कॉपर के होर्ड के होर्ड वेपन्स मिले।
हम्म।
ये क्या है? ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये समझने के लिए कि उस समय का जो Mahabharata में वर्णित है हीरोइक कल्चर, वो कहीं ना कहीं इनके साथ मैच करता है, इस डेटिंग के साथ मैच करता है।
Click here to watch the full episode.